हेलो स्टुडेंट्स आज हम जिस पोएम के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है दि बैंगल सिलर जिसे लिखा है सरोजनी नायडो ने सो पोएम में मूफ करने से पहले हम सरोजनी नायडो के बारे में कुछ जानेंगे सरोजनी नायडो का बर्थ 13 फेब 1879 को हैदराबाद में हुआ था उनका जन एक बैंगोली फैमिली में हुआ था उन्होंने अपने स्टडि चेन्नाई लंडन और कैम्बिज से की थी वो एक प इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था वो इंडिया के ऐसी फर्स्ट विमन थी जो की गवर्नर बनी और उनके बर्दे को हम नैशनल विमन स्टे के रूप में मनाते हैं इस पोएम की हिल्प से सरोजनी नायडू ने बैंगल सेलर्स की आवाज को रीडर्स तक पहुचाया है और इसके साथ-साथ उन्होंने एक विमन के लाइफ के थी डिफरेंट स्टेजेज को डिफरेंट कलर ओप पैंगल्स के साथ दिखाया है जो हम इस पोएम की हिल्प से स में जो speaker यानि कि बैंगल सेलर है वो अपने आपको introduce करते हैं और बोलते हैं बैंगल सेलर हम हैं जो कि अपने सर पर चमकती हुई चूड़ियों का bozdo होते हैं और उन्हें temple fair तक ले जाते हैं यानि कि किसी भी festival में जो fair लगता है उसमें बैंगल सेलर को अपनी चूड़ियों क Circle of Light इस लाइन की हिल्प से बैंगल सेलर अपने कस्टमर को बुलाते हैं और वो बोलते हैं कौन खरीदेगा इंडेलिकेट, ब्राइट, रेंबो टिंटेट चूडियों को डेलिकेट मिन्स कोमल, ब्राइट मिन्स चमकिली और रेंबो टिंटेट मिन्स मल्टी कलर्ड लाइक रेंबो लस्ट्रस टोकेंस और रेडियन्ट लाइफ्स फर हैपी दॉर्टर्स और हैपी वाइप्स Lustrous means Bright Token means Symbol और Sign Radiant means Pright and Happy यानि कि ये चमकती हुई चूडिया इस लाइन के हेल्प से Bangle Sailor बताते हैं ये चमकती हुई Multicolored Bangle यानि कि Symbol है वो Happiness की, वो खुशी की जो कि एक Happy Daughter और एक Happy Wife जीती है कुछ चूडिया जो है वो Unmarried Girl के लिए बना है यानि कि वो उनके कलाई में अच्छी लगेंगी और वो जो चूडिया है उनका कलर Silver and Blue है जैसे कि पहाडों के उपर जो कुहासा जमा रहता है तो वो चूडियों का रंग बिलकुल वैसा ही है Some are Flushed Like the birds that dream On the tranquil brow of a woodland stream Here Flushed Reefers Red तो कुछ चूडिया है वो उस birds की तरह यानि कि उस कली की तरह लाल है जो कि dream देख रही है कि वो आगे चलके flower बनेगी और वो जो कली है वो शांत woodland stream के माथे पर सजी है Some are aglow With the bloom that claves To the limpid glory Of newborn leaves और फिर भी कहते हैं कि कुछ बैंगल्स Glowing flower की तरह है और कुछ बैंगल्स उस पत्ते की तरह है जो कि अभी अभी आए है Here newborn leaves refers Light green color So according to the bangle seller जो लड़कियों के बैंगल के लिए color है वो है light blue and silver Light red And light green Some are like Fields of sunlight corn Meet for a bride On her bridal morn Here morn refers warning इस टैंजा से चूडियों का comparison Corn के उस खेद से किया गया है जहां सीधी sunlight पढ़ती है जिससे कि उससे पीला पीला रंग का चमक आता है यानि कि कुछ चूडिया जो है वो ऐसी ही पीली रंग की है और उस तरह की चूडिया एक प्राइट अपने शादी के next morning में पहनती है कुछ चूडियों का रंग जो है वो रेडिश यलो है जो कि मैच करता है मेरिश फ्लेम से यानि कि जो सादी के टाइम पर जो आग जली होती है जिसके चारो तरफ फेरे होते हैं तो कुछ चूडियों का जो रंग है वो उसी आग की तरह है इस लाइन की हिल्प से बैंगल सेलर बोलते है इन चूडियों की खनखना हट चमक और कोमलता उतनी ही प्योर है जितनी की उस बैट की happiness और sadness सो अकॉर्डिंग टो दे बैंगल सेलर जो बैट के बैंगल सेलर के लिए कलर है वो है रेड और येलो कुछ चूडिया जो है वो पॉपल और गोल्डेन कलर की है जिन पे की ग्रे कलर के dots किये गया है और वो चूडिया जो है वो एक middle-aged woman को suit करती है ये चूडिया जो है वैसे women के लिए है जो अपने बच्चों का ध्यान रखती है जो उनका पारण पोशन करती है और जो उनसे बहुत प्यार करती है और ये चूडिया जो है ये उन women के लिए है जो बहुत गर्व से अपने घर का सेवा करती है अपने घर का ध्यान रखती है और अपने हस्बेंट के साथ बैठ कर भगवान की पूजा भी करती है So students, major color जो की इस poem में डिसकस किया गया है वो है For maiden, silver and blue, light green and light red For bright, yellow and red And for middle-aged women, it's purple, golden and flaked grey So I am hoping that you have understood this poem So till then keep learning and keep studying Bye-bye So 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 झाल झाल